Hey everyone, welcome back. So last video में हमने इंटरफेस का इंट्रोडक्शन देखा था। अब हमारे पास दूसरा टॉपिक है इंटरफेस का डिक्लेरेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन। इंटरफेस को हम डिक्लेयर कैसे करेंगे और इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक सेपरेट फाइल बना ली है, यहाँ पे एक इंटरफेस भी बना लिया है। कैसे बनाना है हमने लास्ट वीडियो में देखा था, एक बार फिर से बता देता हूँ। हमने यहाँ पे एक फोल्डर बनाया था ना, इंटरफेस नाम का फोल्डर बनाया था। उस फोल्डर पर राइट क्लिक करेंगे, न्यू पर आएंगे एंड यहाँ पे जावा इंटरफेस पे क्लिक करेंगे और अपना जो भी फाइल नेम है फाइल नेम देंगे एंड फिनिश पे क्लिक कर देंगे। हमें हमारा कोडिंग विंडो मिल जाएगा इंटरफेस के रिगार्डिंग, राइट। सो अब हमारे पास यहाँ पे इंटरफेस, आप देखोगे यहाँ पे इंटरफेस के रिकॉर्डिंग हमारे रिकॉर्डिंग हमारे पास एक कोडिंग विंडो है। सो, अब हम अपने टॉपिक पे फोकस करते हैं। हमने यहाँ पे कुछ मैंने यहाँ पे कुछ केसेस लिए हैं, सारे केसेस मैंने ऑलरेडी लेके रखा है ताकि हमें मैं यहाँ पे कुछ मिस आउट ना करूँ। सारे के पॉसिबल के सारे सारे के सारे पॉसिबल केसेस जितने हैं सबके सबको हम डिस्कस कर सकें, है ना, तो ताकि कुछ मिस आउट ना हो, इसलिए मैंने यहाँ पे सारे सारे एक साथ ही ले लिए हैं, राइट। ओके, अब यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे इंटरफेस का डिक्लेरेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन। मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ पहले डिक्लेरेशन एंड then implementation. क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि हमने, अच्छा ये मैंने हमने कहीं तो सुना हुआ है, राइट। हमने कहाँ सुना हुआ? एब्स्ट्रैक्ट मेथड में सुना हुआ, राइट, एब्स्ट्रैक्ट क्लास में सुना हुआ। हम वहाँ पे क्या करते थे, पहले एब्स्ट्रैक्ट मेथड को डिक्लेयर करते थे, फिर उसका चाइल्ड क्लास एब्स्ट्रैक्ट क्लास का एब्स्ट्रैक्ट मेथड का क्लास जो होता था उसका चाइल्ड क्लास एब्स्ट्रैक्ट मेथड को इम्प्लीमेंट करता था, राइट। तो सेम एज इट इज़ यहाँ पे भी डिक्लेरेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन हम यूज़ कर रहे हैं, इसका मतलब ये है। और हमने लास्ट लास्ट वीडियो में भी देखा था कि जो इंटरफेस के अंदर मेथड होते हैं वो सारे के सारे अब बाय डिफ़ॉल्ट क्या होते हैं, एब्स्ट्रैक्ट होते हैं, चाहे हम डिक्लेयर करें या ना करें। और एब्स्ट्रैक्ट और इंटरफेस हमारा क्या होता है, हंड्रेड परसेंट प्योर एब्स्ट्रैक्ट होता है, हंड्रेड परसेंट प्योर एब्स्ट्रैक्ट होता है। तो यहाँ पे हम कुछ छोटे छोटे एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम विद एग्जाम्पल हम सारी चीज़ों को समझेंगे। तो सबसे पहले इंटरफेस को डिक्लेयर करने के लिए, तो हम अगर हमें कोई क्लास डिक्लेयर करना होता है तो हम क्या करते हैं, पहले हम क्लास लिखते हैं, क्लास लिखते हैं, क्लास लिखने के बाद कोई क्लास नेम देते हैं, क्लास नेम देते हैं, राइट। फिर हम एक कर्ली ब्रेसेस लगाते हैं, यही तो करते हैं। तो सेम एज इट इज़ अगर हमें कोई इंटरफेस अगर हमें बनाना है, इंटरफेस क्लास की जगह कोई इंटरफेस बनाना, तो हम यहाँ पे इंटरफेस नेम देंगे, इंटरफेस नेम देंगे, ऑल लोअर केस में रहेंगे एंड इंटरफेस नेम देंगे, इंटरफेस नेम देंगे, राइट। और फिर कर्ली ब्रेसेस लगा देंगे। ये हमारा इंटरफेस क्या है, एक वैलिड ब्लॉक बन गया। अब इस अब ये इंटरफेस के अंदर जितने भी हम मेथड्स यूज़ करेंगे बाय डिफ़ॉल्ट वो सारे क्या हो जाएंगे, एब्स्ट्रैक्ट हो जाएंगे। एंड ये इंटरफेस क्या है, हंड्रेड परसेंट प्योर एब्स्ट्रैक्ट क्लास हो जाएगा, राइट। अगर hundred percent pure abstract class ले लिया जाए और इंटरफेस ले लिया जाए, दोनों क्या है, इक्वल है, राइट। ओके, अब हम कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल से हम समझते हैं। लाइक हमारे पास एक छोटा सा एग्जाम्पल है यहाँ पे। सो इस एग्जाम सॉरी ओके फाइन, इस एग्जांपल को हम समझते हैं। फाइन, इस एग्जांपल में क्या है, इस एग्जांपल में हमने क्या किया, पहले एक इंटरफेस लिया हुआ है, एक इंटरफेस लिया हुआ है, इंटरफेस नेम दिया है, कर्ली ब्रेसेस लगाया। अब कर्ली ब्रेसेस लगाते ही हमें क्या मिल गया, एक इंटरफेस बॉक्स मिल गया, ठीक, एक इंटरफेस बॉक्स मिल गया। अब उस इंटरफेस में हमने कुछ मेथड लिए हैं, एक एम वन मेथड लिया है, एक एम टू मेथड लिया। लेकिन आप यहाँ पे देखो, हमने यहाँ पे मेथड को इम्प्लीमेंट नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ क्या किया, डिक्लेयर किया है। ये देखो सेमी कॉलन लगा दिया, मतलब यहाँ पे सेमी कॉलन लगाया मतलब हमने सिर्फ और सिर्फ क्या किया, डिक्लेयर किया है, हमें इसे इम्प्लीमेंट नहीं किया। ऐसा हमने कहीं तो देखा है, हमने कहाँ देखा है, अब्स्ट्रैक्ट मेथड में देखा है ये, है ना। ये अब्स्ट्रैक्ट मेथड में हमने देखा था। क्या करते थे हम अब्स्ट्रैक्ट मेथड में, अब्स्ट्रैक्ट मेथड में हम बस इतना करते थे, अब्स्ट्रैक्ट एंड uh, कोई मॉडिफायर पब्लिक यूज़ करना था पब्लिक यूज़ कर लेते थे, जो भी मॉडिफायर हम यूज़ करना चाहते थे अब्स्ट्रैक्ट के साथ हम यूज़ कर लेते थे। एंड ये क्या हमारा बन जा रहा था, अब्स्ट्रैक्ट मेथड बन जा रहा था। अब ये अब्स्ट्रैक्ट मेथड किसके, अब्स्ट्रैक्ट मेथड इंप्लीमेंट कौन करता है, जो अब्स्ट्रैक्ट के क्लास में, अब्स्ट्रैक्ट का जो क्लास रहता है, पेरेंट क्लास रहता है, उस पेरेंट क्लास का जो चाइल्ड क्लास रहता है वो उसे इस अब्स्ट्रैक्ट क्लास को इम्प्लीमेंट करता था। लेकिन यहाँ पे हमने अब्स्ट्रैक्ट तो डिक्लेयर नहीं किया, यहाँ पे हमने अब्स्ट्रैक्ट तो डिक्लेयर नहीं किया, यहाँ पे हमने सिर्फ वॉइड एम वन लिया एंड then इसे एम वन को डिक्लेयर कर दिया, सेमी कॉलन लगा के डिक्लेयर कर दिया, डिक्लेयर्ड, डिक्लेयर्ड हो गया। ये इंटरफेस मेथड है। अब इंटरफेस मेथड हमने देखा था, बताया था हमने लास्ट वीडियो में कि बाय डिफॉल्ट वो अब्स्ट्रैक्ट होते हैं, हमें यहाँ इसे डिक्लेयर करने की जरूरत नहीं है, बाय डिफॉल्ट क्या होते हैं, अब्स्ट्रैक्ट होते हैं। अब जब बाय डिफॉल्ट अब्स्ट्रैक्ट हैं तो हमने देखा था अब्स्ट्रैक्ट मेथड क्या होता है, अब्स्ट्रैक्ट मेथड को हमें इंप्लीमेंट करने की करना करना ही पड़ेगा। जब भी अगर आ, कोई अब्स्ट्रैक्ट मेथड हम डिफाइन करते हैं, डिक्लेयर करते हैं, तो उसका चाइल्ड क्लास, अब्स्ट्रैक्ट मेथड के पेरेंट का चाइल्ड क्लास जो होगा उसे इम्प्लीमेंट करेगा। तो यहाँ पे जब ये अब्स्ट्रैक्ट, अगर ये अब्स्ट्रैक्ट मेथड है बाय डिफॉल्ट तो इसको इम्प्लीमेंट करना ही पड़ेगा। तो हम यहाँ पे एक क्लास लेंगे, एक क्लास लेंगे जो कि क्या करेगा, इम्प्लीमेंट करेगा। किसको इम्प्लीमेंट करेगा, इस वाले इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करेगा, राइट। इस वाले इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करने के लिए क्या यूज़ करेगा, इम्प्लीमेंट्स कीवर्ड यूज़ करेगा। जैसे हम एक्सटेंड यूज़ करते थे, जैसे हम यहाँ पे क्या यूज़ करते थे, आ, कोई अगर क्लास लेते थे तो यहाँ पे हम कैसे यूज़ करते थे, यहाँ पे हम यूज़ करते थे एक एक्सटेंड, एक्सटेंड्स एंड then यहाँ पे क्लास का नेम, यहाँ पे हम क्या लेते थे, क्लास का नेम लेते थे, right, parent name, sorry parent name लेते थे, यहाँ पे पेरेंट नेम, यहाँ पेरेंट नेम लेते थे और ये service provider as a child name होता था। तो चाइल्ड नेम को क्या करते थे, चाइल्ड चाइल्ड नेम क्या करता था, एक्सटेंड कर लेता था पेरेंट क्लास को और वहाँ पे इनहेरिट हो जाता था। और फिर इनहेरिट होने के बाद ओवर राइडिंग परफॉर्म हो रही थी, किसके लिए ओवर राइडिंग परफॉर्म हो रही थी, अब्स्ट्रैक्ट मेथड के लिए ओवर राइडिंग परफॉर्म हो रही थी। तो सेम एज इट इज यहाँ पे हम इंटरफेस पढ़ रहे हैं, तो इंटरफेस में हमारे पास क्या रहेगा, यहाँ पे इंप्लीमेंट्स रहता है, यहाँ एक्सटेंड की जगह इंप्लीमेंट्स हम यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है, एक हमने क्लास क्रिएट किया, सर्विस प्रोवाइडर नेम से क्लास क्रिएट किया, वो सर्विस प्रोवाइडर इंप्लीमेंट कर रहा है, किसको इंप्लीमेंट कर रहा है, इंटरफेस को इम्प्लीमेंट कर रहा है, जिसका नाम क्या है, इंटरफ, राइट। या फिर हम इसको लिख लेते हैं इंटरफेस नेम। इंटरफेस नेम यानी कि इंटरफेस नेम को, इंटरफेस को क्या कर रहा है, ये इम्प्लीमेंट कर रहा है। फाइन। सो, uh, ये फिर इंटरफेस को इम्प्लीमेंट कर रहा है। इम्प्लीमेंट करने के बाद ही जैसे हम, जैसे हम एक्सटेंड करते थे, एक्सटेंड करने के बाद नेक्स्ट ड्यूटी क्या होती थी, जितने भी एब्स्ट्रैक्ट मेथड होते थे पेरेंट में, तो उस पेरेंट में जितनी भी एब्स्ट्रैक्ट मेथड, मेथड होते सारे सा, सारे के सारे एब्स्ट्रैक्ट मेथड को पहले क्या करो, इम्प्लीमेंट करो, अदरवाइज कंपाइल टाइम एरर मिलेगी हमें। तो सेम एज इट इज जितने भी पेरेंट, जितने भी पेरेंट इंटरफेस में हमारे पास जिसको हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, उस इंटरफेस में जितने भी हमारे पास एब्स्ट्रैक्ट बाय डिफॉल्ट जितने भी एब्स्ट्रैक्ट मेथड है, उस एब्स्ट्रैक्ट मेथड को हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। अदरवाइज हमें, अगर हम सबको इम्प्लीमेंट नहीं करना चाहते तो हमें इस वाली क्लास को एज ए एब्स्ट्रैक्ट डिफाइन करना पड़ेगा। अगर आप इम्प्लीमेंट नहीं करना चाहते सबको, सारे सारे मेथड को इम्प्लीमेंट नहीं करना चाहते, तो इसको as a abstract class define करना पड़ता था, राइट। ये हमने देख लिया, ऑलरेडी हमने देख लिया। तो ये एक छोटा सा एग्जांपल था। अब इसको हम प्रूव करके देखते हैं यहाँ पे, राइट। अब इसको हम यहाँ से पहले रिमूव करते हैं, फाइन। अब इस सेम एग्जाम्पल को हम यहाँ पे क्रिएट करके देखते हैं। हमने यहाँ पे एक पब्लिक इंटरफेस लिया हुआ, इसको हम छोड़ देते हैं। यहाँ पे एक हम इंटरफेस अपना खुद का क्रिएट करते हैं, interface and interface, interface name, name, right. हमने यहाँ पे एक ब्लॉक क्रिएट किया, हम आगे we are in interface block, हम इंटरफेस ब्लॉक के अंदर हैं। अब इसके अंदर हम क्या करते हैं, कुछ मेथड्स लेते हैं। हमने लिया void m1, m1 हमने void m1 लिया, ये बाय डिफॉल्ट क्या हो गया, अब अब्स्ट्रैक्ट मेथड हो गया। It is by default, by default abstract method, it is by default abstract method. And then एक और मेथड हम ले लेते हैं, void m2, method m2, and it is also by default abstract method. तो हमने देखा, हमने क्या देखा, अगर हम कोई इंटरफेस लेते हैं, अगर हम कोई इंटरफेस क्रिएट करते हैं, तो उस इंटरफेस के अंदर जितने भी हम मेथड लेंगे उससे हम डिक्लेयर करें या ना करें उस मेथड को, वो बाय डिफॉल्ट क्या रहेगा, अब्स्ट्रैक्ट रहेगा। फाइन। जब अब्स्ट्रैक्ट रहेगा तो यहाँ हमने क्या किया, डिक्लेयर किया है। यहाँ, यहाँ हमने सिर्फ क्या किया है, डिक्लेयर किया है, डिक्लेयर्ड। यहाँ सिर्फ क्या है, डिक्लेयर्ड है, राइट। यहाँ पे भी हमने क्या किया, डिक्लेयर किया है। अब डिक्लेयर करने के बाद हमें इम्प्लीमेंट करना ही पड़ेगा, क्योंकि हमने एब्स्ट्रैक्ट मेथड में देखा था कि अगर एब्स्ट्रैक्ट मेथड है तो उसे इम्प्लीमेंट करना पड़ता है। तो इम्प्लीमेंट करने के लिए हम एक क्लास लेंगे और उसको और क्लास को, उस क्लास को, क्लास, क्लास से हम इम्प्लीमेंट कर देंगे इस वाले इंटरफेस को, राइट। सो यहाँ पे हम एक क्लास लेते हैं, क्लास लाइक कोई सर्विस या फिर कुछ भी ले सकते हैं, service class name, class name implements, implements किसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, इस इंटरफेस को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं ना। ये इंटरफेस जो हमारे पास है इसको हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। तो इंटरफेस एंड देन इसके अंदर अब जैसे हमने यहाँ पे इंप्लीमेंट किया, इंप्लीमेंट इंप्लीमेंट्स कीवर्ड यूज़ किया, यानी एक क्लास हमने यहाँ पे बनाया। अब इस क्लास में आ, हमें कंपाइल टाइम एरर देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट मेथड लेके रखा है और इस वाले एब्स्ट्रैक्ट मेथड को हमें यहाँ पे इम्प्लीमेंट करना नेसेसरी है। अदरवाइज अगर आप इम्प्लीमेंट नहीं करना चाहते हो तो आप यहाँ पे अब्स्ट्रैक्ट कीवर्ड यूज़ कर लो, अब्स्ट्रैक्ट मॉडिफायर यूज़ कर लो, आपको कोई एरर नहीं मिलेगी, राइट। आपको इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन हमें अगर यहाँ पे अब्स्ट्रैक्ट नहीं ले रखा है तो हमें यहाँ पे इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे इम्प्लीमेंट करेंगे void m one, void m one and implement किया, and then void m two, sorry सिर्फ एक ही लेते हैं अभी हमारे एग्जाम्पल में सिर्फ इतना ही था, फाइन ओके। अब एक छोटी सी चीज़ समझते हैं यहाँ पे। ओके, अब एक छोटी सी चीज़ समझते हैं यहाँ पे। हमने हमारे जो हमारे पास जो ये कोड है, इस कोड में आ, या हमारे पास जो कोड है, हमारे इस कोड में कितने एरर है हम ये समझते हैं। अभी हमने ऐसे, अगर मैं वहाँ पे डायरेक्ट कर दूँ तो हमें रेड रेड मार्क्स मिल जाएगा, हमें पता चल जाएगा कितने एरर है। हम ऐसे इंप्लीमेंट करते हैं, इससे हमारा क्या होगा, दिमाग में जितनी कंफ्यूजन होंगी इसको लेके क्रिएट क्रिएट हुई रहेंगी, सारी खत्म हो जाएंगी, राइट। ओके, सो यहाँ पे हम केसेस समझते हैं कितने हमारे पास एरर इसमें पॉसिबल पॉसिबल एरर हो सकते हैं। सो, यहाँ पे हमने इंटरफेस लिया, इंटरफेस तो बिल्कुल सही है। यहाँ पे हमने इंटरफेस नेम लिया, बिल्कुल आप कोई भी नेम ले सकते हो। यहाँ पे हमने कर्ली ब्रेसेस लगाए, बिल्कुल कर्ली ब्रेसेस आप लगा सकते हो। ओके फाइन, हमने यहाँ पे मेथड लिया void m one and void m two, और मेथड को हमने डिक्लेयर कर दिया और यहाँ पे कोई भी डिक्लेरेशन नहीं लिया एब्स्ट्रैक्ट टाइप का, बाय डिफॉल्ट एब्स्ट्रैक्ट होता है ये, तो बिल्कुल ये भी सही है। इंटरफेस के अंदर हम जानते हैं जो भी मेथड होता है बाय डिफॉल्ट एब्स्ट्रैक्ट होता है। अब जब बाय डिफॉल्ट एब्स्ट्रैक्ट होता है तो इसको इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, है ना, इसके चाइल्ड को क्या करना पड़ेगा, इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। अब यहाँ पे एक, एक चाइल्ड क्लास हमने लिया जो कि क्या कर रहा है, सर्विस प्रोवाइडर नेम का एक चाइल्ड क्लास है। तो हमने यहाँ पे क्लास लिया, बिल्कुल ये भी वैलिड है। सर्विस प्रोवाइडर नाम का एक क्लास नेम लिया, बिल्कुल वैलिड है। उसके बाद हमने यहाँ पे इम्प्लीमेंट्स किया, इम्प्लीमेंट्स कीवर्ड यूज़ किया, राइट, बिल्कुल इम्प्लीमेंट्स कीवर्ड यूज़ करके हम इंटरफेस को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। किसमें, इस वाले क्लास में। अब इस इम्प्लीमेंट्स किसको करना है, इंटरफेस नेम। क्या ये इंटरफेस नेम इस वाले इंटरफेस नेम से वैलिड है? बिल्कुल ये भी सही है, यहाँ तक बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे हमने कर्ली ब्रेसेस लगाए, कर्ली ब्रेसेस लगाए और हम अंदर आ गए। अब कर्ली ब्रेसेस लगाते ही, जैसे हमने यहाँ पे इंप्लीमेंट किया, कर्ली ब्रेसेस लगाते ही हमें कंपाइल टाइम एरर क्या मिलेगा कि हमें इन सारे मेथड को क्या करना पड़ेगा, इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, राइट। सो हमने यहाँ पे पहले वाले मेथड को ओवरराइट करके इंप्लीमेंट तो कर दिया, सॉरी इंप्लीमेंट तो नहीं किया यहाँ पे, अब इंप्लीमेंट हुआ है, राइट, ये अब जाके इंप्लीमेंट हुआ है। तो हमने यहाँ इसको इंप्लीमेंट तो कर दिया, इंप्लीमेंट एम वन को तो इंप्लीमेंट कर दिया, लेकिन हमने एम टू को इम्प्लीमेंट नहीं किया, है ना। हमारे पास एक और मेथड है एम टू है, उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया। तो यहाँ पहला एक कंपाइल टाइम एरर ये मिला, दूसरा कंपाइल टाइम एरर हमें ये मिलेगा, हम एब्स्ट्रैक्ट मेथड में ये, सॉरी हम इंटरफेस में ये देखेंगे, जब हम इंटरफेस के मेथड्स को इम्प्लीमेंट करते हैं तो इम्प्लीमेंट करते टाइम हमको यहाँ पे पब्लिक, हमें हमें यहाँ पे पब्लिक मॉडिफायर यूज़ करना है, हमको इसे पब्लिक देना है, समझ में आया? हमें इसे पब्लिक देना। अब्स्ट्रैक्ट में ऐसा कुछ नहीं था, अब्स्ट्रैक्ट में ऐसा कुछ नहीं था, कोई कंपलसरी रूल नहीं था ऐसा कि आप पब्लिक दो। आप दे सकते थे, ओवरराइड करते तो आप दे सकते हो, है ना, आप सिग्नेचर चेंज कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे पब्लिक हमें देना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये हमारे इंटरफेस का रूल है, जेवीएम ने बना दिया। तो हमें दो कंपाइल टाइम एरर देखने को मिलेंगे। अब इन एरर को हम यहाँ पे देखते हैं। अब जैसे मैंने यहाँ पे लिया, पहला हमें क्या कंपाइल टाइम एरर मिलेगा, हमें यहाँ कंपाइल टाइम एरर मिल रही है। क्या कंपाइल टाइम एरर मिल रही है? Class name is not abstract and does not override abstract method M2। M2 को तो आप वो ओवरराइड ही नहीं कर रहे हो, सिर्फ M1 को ओवरराइड कर रहे हो, ओवर सिर्फ M1 को आप इंप्लीमेंट कर रहे हो एंड M2 को इंप्लीमेंट ही नहीं कर रहे हो, राइट। तो कंपाइल टाइम पहला, पहला एरर हमें यहाँ मिला। दूसरा एरर हमें यहाँ मिलेगा। क्यों यहाँ मिलेगा? क्योंकि हमने इसे पब्लिक नहीं दिया है। M1 in class name cannot implement M1 in interface, attempting to assign weaker access privileges was public. हमें इसे अब यहाँ पे पब्लिक देना पड़ेगा। अगर हम जैसे ही पब्लिक देंगे हमें एक एरर खत्म हो जाएगी यहाँ पे, राइट। अब जैसे ही हमने यहाँ पे दूसरे वाले मेथड को इंप्लीमेंट करेंगे, दूसरे वाले मेथड को इंप्लीमेंट करेंगे तो वहां पे भी हमें पब्लिक देना पड़ेगा। जितने भी मेथड को हम इंप्लीमेंट करेंगे इंटरफेस के मेथड को, उनको हमें पब्लिक देना पड़ेगा। तो पब्लिक वॉइड m2 एंड इसको इंप्लीमेंट कर दिया, implementing, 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 uh, method two, method m2, right. Same as it is implementing method m1, तो यहाँ पे भी हम ले लेते हैं कमेंट बॉक्स क्रिएट करके यहाँ पे m1, फाइन। सो हमने यहाँ पे कि अब हमारा, आ, पूरी तरीके से फाइन है, कोई भी एरर नहीं है। क्यों एरर नहीं है? क्योंकि हमने यहाँ पे परफेक्टली इंटरफेस रूल को फॉलो किया है। अब यहाँ पे फिर से एक बार ओवरव्यू समझते हैं। हमने यहाँ पे इंटरफेस क्रिएट करने के लिए सिंपली हमें इंटरफेस नेम लेता है, इंटरफेस, अ, इंटरफेस लिखना होता है, फिर इंटरफेस नेम आप जो लेना चाहते हो लो, लोगे, एंड यहाँ पे आपको कर्ली ब्रेसेस क्रिएट करना है, जैसे हम क्लास के लिए करते थे, एक क्लास बनाते थे, एक ब्लॉक बनाते थे। अब उस इंटरफेस के अंदर हमने देखा कि जितनी भी मेथड अगर हम ले रहे हैं वो सारे मेथड क्या होते हैं, बाय डिफॉल्ट अब्स्ट्रैक्ट टाइप के होते हैं। अगर उसे हम डिक्लेयर कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं वो बाय डिफॉल्ट अब्स्ट्रैक्ट टाइप के होते हैं। फिर हमने देखा अब्स्ट्रैक्ट टाइप का जब मेथड है तो उसे इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। सो इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, तो इंप्लीमेंट करने के लिए पहले इस वाले इंटरफेस को इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। क्लास में हम इंटरफेस करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे। तो यहाँ पे क्लास लिया, क्लास का नेम लिया एंड उसको हमने इंप्लीमेंट्स किया। किसको इंप्लीमेंट्स किया? इंटरफेस को हमने यहाँ पे इंप्लीमेंट्स किया with the help of implements keyword. Implements करते ही हमें कंपाइल टाइम एरर मिलेगी। क्या मिलेगी? वार्निंग मिलेगी कि आप भैया इन सारे मेथड को क्या करो, इंप्लीमेंट करो पहले जितने भी हैं। अगर नहीं करना चाहते तो आप अब्स्ट्रैक्ट क्लास यूज करो, अदरवाइज इंप्लीमेंट करो। तो यहाँ पे इंप्लीमेंट करा। इंप्लीमेंट करते वक्त हमें ध्यान ये देना है कि अगर ये हम इंटरफेस है, अब्स्ट्रैक्ट मेथड है तो, तो फाइन है, लेकिन अगर इंटरफेस के मेथड को अगर इंप्लीमेंट कर रहे हैं तो हमें यहाँ पे पब्लिक देना मस्ट है, मस्ट रिक्वायर है, अदरवाइज हमें कंपाइल टाइम एरर देखने को मिलेगी। तो हम यहाँ पे पब्लिक देंगे, पब्लिक देख के M1 को इंप्लीमेंट किया, फिर M2 को इंप्लीमेंट किया, राइट। सो ये था हमारा एग्जाम्पल वन। होप आपको इंटरफेस के, अ, डिक्लेरेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन, अ, अच्छे से समझ में आया हो, राइट। ओके, सो अच्छा, आपको कई जगह, आपको कई जगह ये देखने को मिलता है, जब हम यहाँ पे इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करेंगे तो इम्प्लीमेंट करते ही हमको यहाँ पे ये रिक्वायरमेंट मांगती है, ओवरराइडिंग आपको यहाँ पे मैसेज देना पड़ता है, ओवरराइडिंग, ओवरराइडिंग आपको यहाँ पे मैसेज देना पड़ता है, ओवरराइड, ओवरराइड का आपको यहाँ पे मैसेज देना पड़ता है। तो ये नेसेसरी नहीं है, लेकिन कई जगह आपको ये देखने को मिलेगा, तो इसके लिए आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना, राइट। सो आप यहाँ पे इस वाले आईडी में अगर आप यूज़ कर रहे हो नहीं कर रहे हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, राइट। ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑप्शनल है। ओके, सो, हमने देख लिया इंप्लीमेंट एग्जांपल वन हमने अच्छे से देख लिया, इसमें एरर थे, क्या क्या एरर थे हमने सब अच्छे से डिस्कस किया, ये सारे क्या एरर है हमारे पास। एग्जाम्पल टू हमने यहाँ पे, अच्छा जो वैलिड एग्जाम्पल था हमने जो लिया वैलिड एग्जाम्पल वो भी देख लिया हमने, राइट। अच्छा एक चीज़ और मैं यहाँ पे शायद छोड़ रहा हूँ, अगर हम यहाँ पे मैंने आ, मैंने बताया भी है फिर भी यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे एक एम एम टू को क्या किया, एम टू को इम्प्लीमेंट नहीं किया यहाँ पे, राइट। तो एम टू को अगर इम्प्लीमेंट नहीं किया तो हम यहाँ पे हमें एब्स्ट्रैक्ट लेना पड़ेगा, एब्स्ट्रैक्ट लेना पड़ेगा, राइट। तो ये हम मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। तो इसको एज इट इज़ रहने देते हैं, फाइन। सो ये भी हो गया हमारे पास, एग्जाम्पल टू भी हमने अच्छे से देख लिया। अब एग्जाम्पल थ्री देखते हैं। ओके, एक और एक और केस यहाँ पे देख लेते हैं। सपोज uh, क्या हुआ कि जो हमारे पास क्लास नेम है, ये क्लास नेम कह रहा है कि मुझे बस एम वन को करना है, इम्प्लीमेंट करना है, है ना। तो एम वन को हमें इम्प्लीमेंट करना है, तो एम टू को कौन इम्प्लीमेंट करेगा, है ना। तो एम टू भी इम्प्लीमेंट होना ही चाहिए, हर एक मेथड हमें क्या इम्प्लीमेंट करना ही है, करना करना ही करना, डमी तो रखना नहीं है उसे। तो सपोज ए क्लास नेम वन ने कहा कि हम सिर्फ एम वन को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, एम टू को इम्प्लीमेंट नहीं करना चाहते हैं, तो एम टू यहाँ से हट जाएगा। एम टू यहाँ से हटेगा तो क्लास, ये वाला क्लास कैसे डिक्लेयर हो जाएगा, अब्स्ट्रैक्ट डिक्लेयर हो जाएगा, अब्स्ट्रैक्ट टाइप क्लास डिक्लेयर हो गया। अब जब ये अब्स्ट्रैक्ट टाइप क्लास डिक्लेयर हो गया, यानी ये एम टू सिर्फ एम वन को किसी एक मेथड को जिस जिसको भी चाहिए इम्प्लीमेंट कर सकता है। तो एम टू को डिक्लेयर करने के लिए एक और हम चाहते हैं यहाँ पे क्लास ले सकते हैं, अब्स्ट्रैक्ट टाइप ले ही लेना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि सिर्फ हम एम टू को डिक्लेयर करेंगे, एम वन ऑलरेडी डिक्लेयर हो चुका है यहाँ पे, राइट। तो एब्स्ट्रैक्ट क्लास, क्लास का नेम लेंगे यहाँ पे, क्लास नेम वन, एंड यहाँ पे इम्प्लीमेंट करेंगे, इम्प्लीमेंट्स, सॉरी इम्प्लीमेंट्स, अरे यार फाइन, इम्प्लीमेंट्स एंड किसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, इंटरफेस जो हमने बना के रखा है, इंटरफेस, इंटरफेस नेम नेम से जो बना के रखा है उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। इम्प्लीमेंट करने के बाद हम मेथड टू को यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर देंगे, राइट। तो ऐसे भी कर सकते हैं हम यहाँ पे, लाइक अगर कोई स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है किसी की कि हमें सिर्फ एक ही मेथड को इम्प्लीमेंट करना, बाकी किसी और मेथड को इम्प्लीमेंट नहीं करना है, तो हम यहाँ पे हम एब्स्ट्रैक्ट एब्स्ट्रैक्ट मॉडिफायर यूज़ करके किसी पर्टिकुलर इम्प्लीमेंट पर्टिकुलर मेथड को इम्प्लीमेंट करना है। तो ये सारी चीज़ें तो हमने एब्स्ट्रैक्ट में भी देखी थी, तो ये यहाँ पे भी वैलिड है, इंटरफेस में भी वैलिड है, ठीक है। बस वहाँ पे क्या था कि क्लास को एक्सटेंड कर रहे थे, एक्सटेंड्स कर रहे थे, एंड यहाँ पे इंटर एक्सटेंड करते थे किसी पेरेंट क्लास को, लेकिन यहाँ पे इंटरफेस को हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं इस वाली क्लास में, ठीक है। ओके, सो वैसे बहुत सारे डिफरेंस है, तो आगे के लेक्चर्स में हम देखेंगे डिफरेंस कितने, क्या क्या डिफरेंस है इसमें, राइट।
यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नोट डाउन कर लेते हैं, नोट्स, नोट्स देख लेते हैं। यहाँ पे पहला नोट हमारे पास है कि एक class can extends only one class at a time. ये ऑलरेडी हम देख चुके हैं। एग्जाम्पल देखना चाहते हैं तो एग्जाम्पल हम यहाँ पे ले लेते हैं। सपोज एक क्लास हमने लिया, क्लास ए लिया, एंड देन एक क्लास लिया, क्लास बी लिया, एंड देन एक क्लास, एक अब एक क्लास एक सी लिया हमने, क्लास सी लिया जो कि एक्सटेंड कर रहा है, एक्सटेंड्स। अब ए और बी को एक साथ तो हम एक्सटेंड नहीं कर सकते ना, यहाँ पे हमें कंपाइल टाइम एरर देखने को मिलेगा, हम ए और बी को एक साथ एक्सटेंड नहीं कर सकते। तो एक class can extend only one class at a time, एक क्लास एक बार में सिर्फ एक ही क्लास को एक्सटेंड कर सकता है, right. So next important point हम यहाँ पे देखते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या कह रहा है, class can implement any number of interfaces at a time. इसका भी एग्जांपल हम देख लेते हैं यहाँ पे कि क्या एक class any number of interface को एक साथ इंप्लीमेंट कर सकता है। अभी एक्सटेंड की बात हो रही थी तो सिर्फ एक ही क्लास एक बार में ही एक क्लास को ही एक्सटेंड कर रहा था, लेकिन इंप्लीमेंट की बात हो रही है तो एक क्लास कई सारे इंटरफेस को एक साथ इंप्लीमेंट कर सकता है। एग्जाम्पल यहाँ पे देखते हैं, छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। तो यहाँ पे इंटरफेस क्रिएट करते हैं, interface A, sorry interface A, similarly interface B, interface B and then एक क्लास, एक क्लास लेते हैं जो कि इम्प्लीमेंट करे इन दोनों इंटरफेस को ना, मल्टीपल इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करे। तो class, class C implement, implements A comma B, fine. यहाँ पे हमें कोई कंपाइल टाइम एरर देखने को नहीं मिल रही है। क्यों नहीं मिल रही है? क्योंकि एक class can implement multiple interfaces, a class can implement multiple interfaces but a class can not extend multiple classes. A class cannot, uh, extend multiple classes but a class can implement multiple interfaces. ये हमने एग्जांपल देखा। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है वो भी नोट डाउन कर लेते हैं, देख लेते हैं। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है interface can extend any number of interfaces. Interface can implement any sorry interface can extends, यहाँ इंप्लीमेंट नहीं है, extends any number of interfaces, right. Okay, इसको भी हम देख लेते हैं। लाइक यहाँ पे हमने इंटरफेस लिया, यहाँ पे भी हम एक इंटरफेस ले लेते हैं, इंटरफेस सी एंड ये इम्प्लीमेंट्स नहीं एक्सटेंड। इंटरफेस कभी इंप्लीमेंट नहीं करेगा। इंटरफेस खुद को कभी कैसे इंप्लीमेंट कर सकता है? इंटरफेस इंप्लीमेंट होता है क्लास की हेल्प से, लेकिन इंटरफेस एक्सटेंड कर सकता है ए एंड बी को। लाइक हम यहाँ पे अगर एक्सटेंड्स, एक्सटेंड्स यूज करेंगे तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो interface can, can extends multiple interfaces. Word को सुनना, interface can extends multiple interfaces true है। Interface can implement multiple interfaces false है, इंप्लीमेंट कभी नहीं करेगा interface. Class can extend multiple classes बिल्कुल नहीं। Class can extend only one class at a time, एक टाइम में एक ही क्लास एक्सटेंड कर सकता है। So class can implement Multiple interfaces at a time, बिल्कुल ये भी ट्रू है, है ना, मल्टीपल इंटरफेसेस को इम्प्लीमेंट कर सकता है। तो ये भी हमने एग्जांपल यहाँ पे देख लिया, राइट। और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हम देख लेते हैं, नोट डाउन कर लेते हैं। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास यहाँ पे देखो छूट, छूट गया था, एक class can implement, extend and implement simultaneously, right. अगर हम यहाँ पे एक क्लास लेते हैं, सपोज हमने यहाँ पे क्या लिया, इंटरफेस लिया, ठीक है, दोनों इंटरफेस लिया। अब मैं यहाँ पे क्लास लेता हूँ, class C one, class C one and class C two, class C two, दो क्लास लिया हमने यहाँ पे, ठीक है। सॉरी, क्लास सी टू ना लेके, ओके, हमें एक्सटेंड और इम्प्लीमेंट एक साथ करना, राइट। सो हम यहाँ पे class C two extends, extend C one and implements, फिर इम्प्लीमेंट हम यूज कर सकते हैं, implements A comma B, fine, ये बिल्कुल ट्रू है, ये भी हम कर सकते हैं। A class can extend another class and at that time of extending that class we can implement multiple interfaces, right. So क्ला-, एक क्लास क्या कर सकता है, किसी, किसी और क्लास को इम्प्लीमेंट एक्सटेंड भी कर सकता है और उसी टाइम पे हम मल्टीपल इंटरफेस को भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो ये क्या है, ये भी कि उसका एक एग्जाम्पल है, राइट। ये उसका एक इतना एक एग्जाम्पल है। यहाँ पे इंटरफेस हमने दो इंटरफेस लिया था, एक क्लास लिया, पहले ये सी टू क्या किया, सी वन को एक्सटेंड किया, एक्सटेंड करने के बाद इंप्लीमेंट किया। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहीं पे हम देख लेते हैं, क्या एक क्लास, अ, पहले इंप्लीमेंट करे फिर एक्सटेंड करे, यानी यहाँ पे पहले अगर हम इंप्लीमेंट करना चाहें, इस चीज़ को हम इंप्लीमेंट दे दें, इंप्लीमेंट्स, इंप्लीमेंट्स किसको, ए एंड बी को, A comma B and then extend करे, एक्सटेंड्स करे किसको, सी टू, सी वन को। क्या ये वैलिड है? बिल्कुल ये इनवैलिड है। हमेशा पहले क्लास क्या करेगा, एक्सटेंड, अगर एक्सटेंड करना है, एक्सटेंड और इम्प्लीमेंट एक साथ अगर यूज़ कर रहे हैं तो सबसे पहले हमें एक्सटेंड करना पड़ेगा क्लास को, फिर एक्सटेंड करने के बाद उस क्लास में हमें इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा इंटरफेसेस, जितने भी इंटरफेसेस हम इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, राइट। सो ये था कुछ इंपॉर्टेंट केसेस, ठीक है। ओके, अब और भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हम देख लेते हैं। ओके, यहाँ पे हमारे पास वैलिड और इनवैलिड है, है ना, कि क्या वैलिड है क्या इनवैलिड है। तो, अ, मैं ऑलरेडी यहाँ पे लेके रखा हूँ, राइट। बाकी सारे केसेस तो मैंने यहाँ पे ले लिया, हाँ, मैंने बाकी सारे केसेस ले लिए। अब हम यहाँ पे समझते हैं वैलिड इनवैलिड। यहाँ पे क्या है, अ क्लास, क्या स्टेटमेंट क्या लिखा, a class can extend any number of classes. क्या class any number of classes extend कर, कर सकता है? हमने ऑलरेडी देख लिया कि एक क्लास सिर्फ और सिर्फ एक, एक क्लास को एक्सटेंड कर सकता है एक टाइम में, तो ये क्या है, फॉल्स है, right. Okay, a class can implement only one interface at a time. क्या एक क्लास सिर्फ एक इंटरफेस को एक टाइम पे इंप्लीमेंट कर सकता है? नहीं, हमने देखा है क्लास मल्टीपल इंटरफेसेस को इंप्लीमेंट कर सकता है, तो ये भी क्या है, फॉल्स है। A interface, a interface An interface an interface can extend only one interface at a time, ये भी फॉल्स है। हमने देखा था कि एक इंटरफेस एक्सटेंड कर सकता है मल्टीपल इंटरफेसेस को एक टाइम पे, राइट। ओके, अगला देखते हैं, interface can implement any number of interface simultaneously, बिल्कुल नहीं, यह इम्प्लीमेंट यूज किया हुआ है, एक्सटेंड होता तो ये ट्रू रहता, यहाँ पे हमने इम्प्लीमेंट यूज किया हुआ तो ये रॉन्ग है, फॉल्स है। Interface, an interface can not implement itself, right. So interface को इम्प्लीमेंट करने के लिए हमें क्लास को लाना ही पड़ेगा, तो क्लास में ही हम इम्प्लीमेंट करेंगे, right. Okay fine, so, uh, a class can extend another class और can implement interface but not both simultaneously, false है। हमने अभी जस्ट एग्जांपल देखा कि एक क्लास किसी भी क्लास को एक्सटेंड भी कर सकता है और उसी टाइम पे हम कितनी भी चाहें मल्टीपल इंटरफेसेस को इम्प्लीमेंट भी कर सकते हैं। हमने इसका एग्जांपल जस्ट अभी थोड़ी देर पहले देखा। अब कुछ एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन है उसे भी देख लेते हैं ना, ये सारी थियरी टाइप में बना रहा हूँ, अब तक तो हमें, अ, सारे लॉजिक क्लियर हो गएंगे, फिर भी जो छोटे मोटे बचे हुए लॉजिक होंगे वो सारे एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन से क्लियर हो जाएंगे। सपोज हमने अगर कहीं लिया हुआ x extends y, x extends y लिया हुआ है, तो यहाँ पे x and y should be class होना चाहिए क्या? Both x and y should be interface होना चाहिए, both x and y can be either class और इंटरफेस। इनमें क्या ट्रू हो सकता है? इनमें ऑप्शन नंबर सी ट्रू हो सकता है। एक्स एंड वाई दोनों में क्लास भी हो स-, अ, क्ला, क्लास भी हो सकता है या इंटरफेस भी हो सकता है। क्लास एक्सटेंड कर सकता है, इंटरफेस, अ, इंप्लीमेंट कर सकता है, क्लास, क्लास एक्सटेंड कर सकता है, क्लास को इंप्लीमेंट, अ, इंटरफेस इंप्लीमेंट कर सकता है, इंप्लीमेंट, इंटरफेस को, है ना, एक्सटेंड कर सकता है, इंप्लीमेंट, सॉरी, इंटरफेस एक्सटेंड कर सकता है इंप्लीमेंट को, अ, इंटरफेस को, राइट, इंप्लीमेंट नहीं कर सकता। Both X and Y should be interface, ये जरूरी तो नहीं है। Both X and Y should be class, ये भी जरूरी तो नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या है, ट्रू है। ओके, फिर अगर कहीं पे लिखा हुआ है एक्स, अगर कहीं पे लिखा हुआ है, दूसरा क्वेश्चन है X extend Y comma Z, X extend Y comma Z, मतलब मल्टीपल यहाँ पे एक्सटेंड्स हो रहे हैं, तो यहाँ पे जब मल्टीपल एक्सटेंड हो रहा है तो मतलब तो ये भाई, अ, क्लास तो नहीं हो सकता, वाई एंड जेड क्या नहीं हो सकते, क्लास नहीं हो सकते। अब क्लास नहीं हो सकते तो क्लास तो एक्स भी क्या नहीं हो सकता, क्लास भी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि एक्स मल्टीपल, अ, क्लासेस को एक्सटेंड नहीं कर सकता है। तो ये तीनों क्या हो सकते हैं, इंटरफेस हो सकते हैं। हमने इसका एग्जांपल भी देखा कि एक इंटरफेस मल्टीपल इंटरफेसेस को एक्सटेंड कर सकता है। तो यहाँ X Y Z Z should be interface, must be interface, right. यहाँ शुड भी नहीं, मस्ट भी होना चाहिए। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ must be interface, must be interface. Third question देखते हैं, अगर कहीं लिखा हुआ एक्स इंप्लीमेंट वाई, ये इंप्लीमेंट नहीं भैया, इंप्लीमेंट्स होगा, X implements Y comma Z लिखा हुआ है, तो क्या ये, अ, इसमें एक्स क्या हो सकता है, वाई क्या हो सकता है, जेड क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटी क्या है? अगर यहाँ पे इंप्लीमेंट्स यूज किया हुआ है, एक्सटेंड तो यूज किया नहीं हुआ, इंप्लीमेंट्स यूज किया, तो एक्स क्या हो सकता है, एक्स क्लास ही रहेगा, एक्स मस्ट बी क्लास, है ना, क्योंकि इंप्लीमेंट कर सकता है एक्स, एक्स, अ, इंटरफेस क्यों नहीं सकता? क्योंकि इंटरफेस खुद को इम्प्लीमेंट तो कर नहीं सकता, तो X must be class, must, ये मस्ट है ना। Y and Z must be interface, ये भी वाई एंड जेड मस्ट है यहाँ पे। क्यों? क्योंकि एक क्लास जो है इम्प्लीमेंट करता है, क्लास को तो इम्प्लीमेंट करेगा नहीं, इम्प्लीमेंट करेगा इंटरफेस को ही, तो मल्टीपल इंटरफेस यहाँ पे इम्प्लीमेंट हो रहा है। फोर्थ क्वेश्चन हमारे पास है, अगर कहीं पे क्वेश्चन लिखा हुआ एक्स एक्सटेंड्स वाई इम्प्लीमेंट्स जेड, तो यहाँ पे एक्स एंड वाई क्या होने चाहिए, क्लास होने चाहिए। मैंने लास्ट एग्जांपल अभी यही लिया था, एक्स एंड वाई क्लास होने चाहिए and Z should be, must be interface. क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे इम्प्लीमेंट्स यूज किया हुआ है, इम्प्लीमेंट्स यूज किया मतलब हम इंटरफेस को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, राइट। फिफ्थ एग्जांपल हम यहाँ पे ले लेते हैं, X implements Y then extends Z. हमने देखा था अभी, अ, एग्जाम्पल जो लिया था, हमने देखा था कि अगर हम इम्प्लीमेंट और एक्सटेंड्स दोनों एक साथ यूज कर रहे हैं तो इम्प्लीमेंट्स बाद में आना चाहिए, पहले हमें एक्सटेंड यूज करना है, पहले हमें एक्सटेंड करना है, देन इम्प्लीमेंट करना है। तो यहाँ पे हमें कंपाइल टाइम एरर देखने को मिलेगी। तो ये था कुछ पॉसिबल केसेस इंटरफेसेस के अबाउट में। होप आपको इंटरफेस अच्छे से क्लियर हो गया हो। इसमें कोई भी अभी भी डाउट क्लियर क्रिएट हो रहा है तो please let me know, I will clear it out in the next and separate video, right.